उत्तर प्रदेश के हरदोई में एक खेत में एक यूवक का शव मिला है शव मिलने से आसपास दहशत का माहोल है शव मिलने से पुलिस भी हरकत में आ गई है पुलिस ने अपनी जांच तफ्ती शुरू कर दी है पुलिस का कहना है कि यूवक की मौत कैसे हुई इस बारे में ज जिला थाना शेत्र में उस समय संसनी फैल गई जब एक यूवक नसीम का शब खेत में पड़ा हुआ मिला गटना की सूचना मिलने पर पुलिस अदिक्षक अनुराग वत्स भी मौके पर पहुंचे उन्होंने बारीकी से निरक्षिन किया शब को पुलिस ने कबजें में लेकर पॉस्टमार्टम के लिए भेज दिया है गटना सर पर पहुंचे पुलिस अदिक्षक अनुराग वत्स ने बताया कि कुछ महतुपूंट सुराग हात लगे हैं उसी के आधार पर कारिवाई की जा रही है शब को पॉस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है यह सर क्या घटना होई है सर यह थाना मजला चेत्र में यह सूचना प्राप्त हुई है थोड़ जर पहले कि एक रड़का नसीम जो जिसके घट-बोडी यहां पड़ी हुई है और इस सूचना पर हम सभी ऑफसर्स और फीड यूनिट यहां घटनास्तल पर हैं और घटनास् अब हम जो संभावित लोग है उनके गरफतारी के लिए प्रयास के जा रहा है यह साहबाद का दोरा निरिक्षन किया गया है सर क्या पाया गया है अना शाहबाद का जमाने दोरा अकस में इरिक्षन किया गया है और जो नेट-फोन अभिनान चल रहे हैं उनकी समीशा की करना और कोविड प्रोटकोल को फॉलो कराना इन सभी बिन्दों पर दिस्तार से चर्चा हुई है और जो कमिया पाई गई है उनके लिए एसेच्चो शाहबाद को बताया गया है कि उनको जल्दी खीट करें उनका समधान करें साथ ही मैला हमदेस को मेरे द्वारा चेक किया लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल जब्दी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और जोती गार्डन वोल्ड-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गार्डन आजगराना जोती गार्डना जोती ग